ऑलराइट दोस्तों, तो आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं, Pseudo Forces. आपने कितना ही बार सुना होगा इसके बारे में और आपको शायद ये लगता भी होगा कि इस कॉन्सेप्ट की वजह से शायद आपके बहुत सारे सवाल नहीं हो पा रहे हैं। तो चलिए आज ये इस टॉपिक के बारे में हम लोग बात करते हैं और देखते हैं कि आखिर ये है क्या चीज। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि जब आप Newton second law of motion का जो इक्वेशन है F is equal to M A जब लिखते हैं, तो ये जो दोस्तों इक्वेशन हुई F is equal to M into A। अब यहां पर दोस्तों ये जो एक्सेलरेशन है, ये एक्सेलरेशन की जो वैल्यू है वो चेंज हो सकती है। अगर मैं मान लीजिए कि ये मैं ऑब्जर्वर रहा, ठीक, अगर मैं यहां भागते हुए मेरा मान लीजिए एक्सेलरेशन यहां पर two metre per second square है, तो अगर भागते हुए अगर मैं एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट या एक पत्थर को भी देखूंगा तो ये ऑब्जेक्ट भले ही रेस्ट पे हो, लेकिन मेरे रिस्पेक्ट में ये ऑब्जेक्ट पीछे की तरफ जा रहा है, है कि नहीं? तो इस ऑब्जेक्ट की मेरे रिस्पेक्ट में एक्सेलरेशन हो गई, तो मेरे रिस्पेक्ट में जो एक्सेलरेशन होगा वो मैंने मेजर किया है। तो ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन क्या जो मैंने मेजर किया एक्सेलरेशन, क्या उसके रिस्पेक्ट में लिख सकता हूं मैं? उसका जवाब क्लियर कट ना है, क्योंकि भाई ये ऑब्जेक्ट रेस्ट पे ही था। तो ये जो एक्सेलरेशन आ रहा है दोस्तों, ये मेरी खुद की मूवमेंट की वजह से आ रहा है, नेट फोर्स इस पे जीरो ही था। तो इसको हम लोग थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे दोस्तों, क्योंकि होता क्या है कि इसको बस हम एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट की तरह लेते हैं और जब न्यूमेरिकल सॉल्विंग की तरफ जाते हैं तो हम प्रॉब्लम इसको इस चीज को हम टैकल नहीं कर पाते हैं। तो थोड़ा बारीक में इसको समझेंगे ताकि हम लोग जो है बहुत सारे जो सवाल हैं जिसमें हम लोग Pseudo Force यूज करके आसानी से जो है इसको सॉल्व कर सकते हैं, वो हम कर सकें। ठीक, तो दोस्तों जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है वो दो तरह के होते हैं। एक होता है इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, जिसमें जो ऑब्जर्वर है जिसमें जो ऑब्जर्वर है वो उसका एक्सेलरेशन जीरो है, और एक नॉन इनर्शियल फ्रेम होता है दोस्तों जिसमें जो ऑब्जर्वर है उसका खुद का भी एक एक्सेलरेशन है। तो जो भी मैं यहां पर देखूंगा नॉन इनर्शियल फ्रेम में, अगर कोई ऑब्जर्वर है या मैं खुद अगर एक ऑब्जर्वर हूं, मैं जो भी देखूंगा, मैं यहां पर क्या ऑब्जर्व करूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ रिलेटिव एक्सेलरेशन ही ऑब्जर्व करूंगा दोस्तों।
ऑलराइट, तो कभी भी मुझे अगर Pseudo Force किसी भी प्रॉब्लम में यूज करना है, मुझे रिलेटिव एक्सेलरेशन पता होना चाहिए या उसके बारे में एटलीस्ट उसका डायरेक्शन पता होना चाहिए, तब मैं Pseudo Force आसानी से यूज कर पाऊंगा। ऑलराइट, तो दोस्तों यहां पर मैं inertial frame, non inertial frame और न्यूटन सेकेंड लॉ इसी तरह से मैं नाम ले ले रहा हूं, क्योंकि मैं ये एज्यूम कर रहा हूं दोस्तों कि आप लोग already laws laws of motion chapter खत्म कर चुके होंगे अपनी तरफ से, at least JEE main level तक या NEET लेवल तक आप लोग बहुत ही कंफर्टेबल होंगे। तो अगर आपका आपने स्टार्ट नहीं किया है चैप्टर या आपने बहुत सारे सवाल नहीं लगाए हैं इस चैप्टर के, तो मैं आपको बोलूंगा ये वीडियो मत देखिए अभी, आप जाके अपना बेसिक्स जो है, जो नॉन Pseudo Force के रिलेटेड कॉन्सेप्ट है वो सब कर लीजिए, उसके बाद ये वीडियो वॉच करिए। ऑलराइट, चलिए आगे चलते हैं। अब सिंपली हम यहाँ पे समझेंगे कि जो non inertial frame of reference अगर आपने लिया, उसमें आपको एक Pseudo Force कंसीडर करना पड़ेगा, तब जाके आपका न्यूटन सेकेंड लॉ वैलिड होगा, नहीं तो आप वो इक्वेशन लिख ही नहीं सकते हैं। ऑलराइट, सो ये चीज आप हमेशा ध्यान में रखिए। अब हमने Pseudo Force, अगर किसी को भी ठीक से ज्ञान भी होगा Pseudo Force का, at least up to grade eleven हमने हमेशा ये समझा है कि Pseudo Force एक ही तरह का होता है और बस हम लोग वो यूज करके आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है Pseudo Force चार तरह के होते हैं? ये चार Pseudo Force होते हैं। तो पहला Pseudo Force जो है हम लोग लगाते हैं for linearly accelerated frame of reference के लिए, जैसा कि हमने एक एग्जांपल ऑलरेडी लिया था पहली स्लाइड में। ऑलराइट, दूसरा Pseudo Force जो होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है तो उसके रिस्पेक्ट में हम लोग एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कंसिडर कर सकते हैं रेडियली आउटवर्ड। ऑलराइट, तीसरा जो फोर्स होता है वो कोरियोलिस फोर्स होता है, वो रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में ही लगता है, लेकिन उस समय जो है ऑब्जेक्ट जो है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट रेडियली भी मूव कर रहा है। और जो चौथा फोर्स है ऑयलर फोर्स, वो भी रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में लगता है, लेकिन now there is some angular acceleration also. तो ये चार तरह के फोर्सेस होते हैं दोस्तों। यहां पर हालांकि मैं आपको बहुत ज्यादा बता के कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा हूं, लेकिन एज अ कॉन्सेप्ट हमारी अंडरस्टैंडिंग कंप्लीट होनी चाहिए, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। और आज के वीडियो में हम लोग मेनली थ्योरेटिकल डिस्कशन ही रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक एक ये एग्जाम्पल लेंगे और उसके ऊपर कुछ सवाल भी लगाएंगे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी। तो ये आपने ये एग्जाम्पल हमने ऑलरेडी ले चुका है, जिसमें हम लोगों ने माना था कि एक आदमी जो है आगे भाग रहा है विद सम एक्सेलरेशन, तो ऑब्जेक्ट को देखेगा तो ऑब्जेक्ट का भी एक्सेलरेशन हमको दिखेगा, हालांकि एक्चुअल एक्सेलरेशन नहीं है उस ऑब्जेक्ट का। सिमिलरली जैसे कार में एक ऑब्जर्वर मूव कर रहा है तो वो जब ट्रीज को देखेगा, वो जब ट्रीज को देखेगा दोस्तों तो उसको ट्रीज पीछे की तरफ एक्सेलरेट करते हुए दिखेंगे अगर खुद का एक्सेलरेशन है तो। क्या इसका मतलब ट्रीज पे कोई फोर्स लग रहा है जिसकी वजह से वो एक्सेलरेशन दिखा रहा है? उसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है, ठीक। तो हम लोगों को अगर Newton second law of motion trees पे लगाना है relative to the person who is sitting on the car, car में जो अंदर बैठा है उसको क्या दिख रहा है? उसको तो एक्सेलरेशन दिख रहा है। तो वो बैठ के अगर इक्वेशन लिखेगा तो वो तो एक्सेलरेशन ऑफ ट्रीज कंसिडर करेगा, ठीक। तो यहां पर जो कार में बैठा है उसको जो है एक fictitious force mass of the trees into acceleration of the tree लगाना पड़ेगा, और ये जब फोर्स वो एज्यूम कर लेगा तब वो बोल सकता है कि mass into acceleration of trees, this is force that is equal to m into observed acceleration of the tree. तो यहां से जो इक्वेशन है ये वैलिड हो जाती है। अब ये बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल है दोस्तों, हम लोग इसके ऊपर जब न्यूमेरिकल लगाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि बहुत सारी बारीकियां होती हैं इसमें। लेकिन एक चीज आप हमेशा याद रखिए, जब भी आप Pseudo Force लगाएंगे, आप जब एक्सेलरेशन लिख रहे हैं, जब आप net force equal to mass and acceleration लिख रहे हैं, वो जो एक्सेलरेशन है राइट हैंड साइड में वो एक रिलेटिव एक्सेलरेशन है। ऑलराइट, चलिए अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है दोस्तों। ये हम लोग अगर एक रोटेटिंग फ्रेम में हैं तो हम लोग ये ऑब्जर्व करेंगे कि बाहर की तरफ हमें एक फोर्स लग रहा है, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग अगर आप खुद भी रोटेट हो रहे हैं, अगर आप खुद भी रोटेट हो रहे हैं दोस्तों, तो आपको लगेगा, जैसे छोटे से क्लिप में आप देख रहे होंगे कि ये जो बच्ची है रोटेट कर रही है, लेकिन जब ये छूटती है रोटेटिंग फ्रेम से तो जो ये लड़का रोटेट कर रहा है उसको उसको लगेगा कि ये जो लड़की है ये रेडियली आउटवर्ड गई है, क्योंकि ये लड़का खुद भी रोटेट कर रहा है। लेकिन अगर कोई यहां ग्राउंड में खड़ा है उसको लगेगा कि ये जो बच्ची है ये टेंजेंशियली इस तरह से गई है।
तो ये बस हम लोग को रिलेटिवली लगता है कि रेडियली आउटवर्ड गई है, ये रिलेट आउटवर्ड नहीं गई है, ये टेंजेंशियली गई है। बट क्योंकि ये लड़का मेरा ऑब्जर्वर है तो यहां पर मुझे ये देखना पड़ेगा कि जो लड़का ऑब्जर्व कर रहा है वो क्या ऑब्जर्व कर रहा है, वो तो एक्सेलरेशन बाहर की तरफ ऑब्जर्व कर रहा है। तो मेरे के इसको रिस्पेक्ट में अगर, बच्चे के रिस्पेक्ट में अगर मैं न्यूटन सेकेंड लॉ लिखूंगा तब मेरे को Pseudo Force कंसीडर करना पड़ेगा। अब यहां पर दोस्तों एक इंटरेस्टिंग चीज आ जाती है। जैसे मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट इस सर्कल में रोटेट कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आपको तो पता ही होगा कि एक टेंशन फोर्स लगेगा यहाँ पे। मान लीजिए हॉरिजॉन्टल सर्कल है, इस तरह से ये वेलोसिटी हो गई, ऑलराइट। अब अगर मेरा ऑब्जर्वर ये ऑब्जेक्ट खुद है, ये ऑब्जेक्ट खुद ही मेरा ऑब्जर्वर है, तो अगर ये मेरा ऑब्जर्वर है तो ये ऑब्जर्वर है अब एक तरह से रेस्ट में आ गया, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट अगर अपने आप को, ऑब्जर्वर अगर अपने आप को देखेगा तो वो तो कितनी भी वेलोसिटी एक्सेलरेशन हो जाए उसकी, उसके खुद के रिस्पेक्ट में तो रेस्ट में है। तो इसी तरह से अगर मैं इस ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में Newton second law of motion की इक्वेशन लिखने का प्रयास करूंगा तो मुझे एक फिक्टिशियस फोर्स कंसीडर करना पड़ेगा, वो रेडियली आउटवर्ड होगी दोस्तों, और उसकी वैल्यू होगी m v square by r. अब मेरे रिस्पेक्ट में मेरी खुद की एक्सेलरेशन जीरो है, तो मैं रोटेट कर रहा हूं सर्कल में, तो मेरे रिस्पेक्ट में मेरी खुद की एक्सेलरेशन जीरो है, तो ये तो रेस्ट पे हो गया। अब जो टेंशन इस तरफ हो गया, एक ये फिक्टिशियस फोर्स यहां पर हो गया, तो टोटल फोर्स जीरो होना चाहिए। तो इस तरह से मैं इक्वेशन लिखूंगा इस रिस्पेक्ट में। लेकिन अगर कोई ऑब्जर्वर ग्राउंड में है तब उस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में ये ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है दोस्तों, और सेंटर की तरफ उसका एक्सेलरेशन है we square by are, तब मैं ये फिक्टिशियस फोर्स नहीं कंसिडर करूंगा। क्यों? क्योंकि ऑब्जर्वर अब एक्सेलरेट नहीं कर रहा है, ऑब्जर्वर इनर्शियल फ्रेम में है। अगर ऑब्जर्वर इनिशियल फ्रेम में है तो मेरे को सिंपली नेट फोर्स जो कि टी है, actual force is equal to mass times acceleration लिखना है। तो आप देखेंगे कि इक्वेशन दोनों एक जैसी ही हैं, लेकिन लिखने का तरीका अलग अलग है। ऑलराइट, तो हम इसके बारे में और भी डिस्कशन करेंगे अगले वीडियो में। अभी तो मैं बस आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूं अलग अलग Pseudo Force से। चलिए दोस्तों, तो ये एक आखिरी Pseudo Force हम डिस्कस कर रहे हैं। इस Pseudo Force का नाम है कोरियोलिस फोर्स। यहां पर आप देखेंगे कि एक एग्जांपल देख लीजिए कि ये ये ऑब्जर्वर है, ये खुद भी रोटेट कर रहा है। इस ऑब्जर्वर ने बॉल थ्रो करी टुवर्ड्स the centre जहां पर ये रखा हुआ है, लेकिन ये ऑब्जर्वर जो है एक्सपेक्ट कर रहा था कि बॉल बास्केट में जाएगी, लेकिन हुआ क्या, आप देखेंगे कि इस बॉल ने टर्न ले लिया। ऑलराइट, लेकिन ये जो बॉल ने टर्न लिया, ये बॉल इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में टर्न लिया बॉल ने। तो मेरे कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आप यहां देखेंगे, सेकंड डायग्राम में देखेंगे, तो ये जो व्हाइट बॉल्स आपको दिख रही हैं, व्हाइट बॉल्स अगर मान लीजिए ऑब्जर्वर हैं, तो इस व्हाइट बॉल के रिस्पेक्ट में रिलेटिवली ये जो पर्पल बॉल है टर्न लेती है। लेकिन पहले फिगर में अगर आप देखेंगे, जब ये पहले फिगर में आप देखेंगे, जब व्हाइट बॉल जो बाहर की तरफ रखी है वो रेस्ट में है, उनके रिस्पेक्ट में बॉल स्ट्रेट जा रही है। तो यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मुझे एक्चुअल एक्सेलरेशन से कुछ लेना देना नहीं है। यहां पर मुझे ऑब्जर्वर को क्या दिख रहा है, क्या महसूस हो रहा है, वो एक्सेलरेशन मेरे लिए पैरामाउंट है। उसके रिस्पेक्ट में मैं force equal to mass time acceleration लिखना चाहता हूं। ठीक, तो अगर मैं इन सबको मैथमेटिकली लिखने के लिए जाऊं तो दोस्तों ये इक्वेशन बनती है पूरी। ये हमारी complete Newton second law of motion की इक्वेशन है, जहां पर जो ऑब्जर्वर है दोस्तों वो ऑब्जर्वर खुद एक्सेलरेट कर रहा है। तो यहां पर ये हमको नेट फोर्स ये एज्यूम करना है, जो कि जो रियल फोर्स है वो तो है ही, minus Coriolis force minus centrifugal force, और ये ऑयलर फोर्स है दोस्त, तो जिसके बारे में हमने डिस्कशन नहीं किया है, इसके बारे में एक अलग सी वीडियो बनाएंगे, काफी लंबी वीडियो हो जाएगी। यहां पर हम एज्यूम कर रहे हैं कि जब भी observer rotating frame of reference में है तो एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है। अगर ऐसा है तो Euler force pseudo force consider करने की हमको जरूरत नहीं है। और ये हमारा फोर्स है due to linearly accelerated frame of reference. Alright, तो ये कंप्लीट इक्वेशन बनती है दोस्तों। ऑलराइट, लेकिन मैं समझ रहा हूं कि आप लोग को इसमें फर्दर डिटेल में जाने की जरूरत है, तो इसलिए जो है हमारी तरफ से हम एक प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज निकालेंगे जिसमें अलग अलग तरह के Pseudo Force हम कैसे कंसिडर करते हैं और क्यों कंसिडर करते हैं, क्योंकि pseudo force in reality एग्जिस्ट तो करते नहीं है। तो विदाउट Pseudo Force use किए हम लोग सारे सवाल लगा सकते हैं, लेकिन कई बार Pseudo Force कंसिडर करके हमारे सवाल आसानी से हो जाते हैं। उसका एक सिंपल सा रीजन ये है क्योंकि हमें रिलेटिव एक्सेलरेशन साफ साफ दिख रहा होता है, लेकिन एब्सोल्यूट एक्सेलरेशन बहुत ट्रिकी होता है उसको विजुअलाइज करने के लिए। तो ये जो कॉन्सेप्ट है तभी यूज किया जाता है जब रिलेटिव एक्सेलरेशन इजीली विजुअलाइज किया जाता है, बट हमारा एब्सोल्यूट एक्सेलरेशन जो है क्लियरली विजुअलाइज नहीं किया जाता है। तो जैसे ही आपको समझ में आ गया कि विद रिस्पेक्ट टू मान लीजिए किसी एक ऑब्जेक्ट के मेरे को सारा मोशन क्लियर हो रहा है, तो आप उस ऑब्जेक्ट को ही ऑब्जर्वर मान लेंगे और उसके रिस्पेक्ट में इक्वेशन लिखेंगे, और वो ऑब्जेक्ट जो है हो सकता है एक्सेलरेट कर रहा हो, तब आपको इस तरह से Pseudo Force कंसिडर करना है। तो दोस्तों मैं आपके लिए जल्दी ही एक सीरीज ऑफ वीडियोस लेके आऊंगा जिसमें हम लोग काफी सारे Pseudo Force यूज कर करके हम लोग ये जानेंगे कि किस तरह से सिंपली हमारे सवाल सॉल्व हो जाते हैं। Alright, so till then, bye for now, will see you soon.